कि अहलो दोस्तों आज मैं अपके लिए कैसी अप्लिकेशन लेकर आया हूं जो आपको बहुत ही आसनी से लोन प्रोवाइट करा रही है यह दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले मैं से हच्थ करताहूं कि प्लीस चैनल को सब्सक्राइब कर दो वीडियो को जिरूर लाइक क कर लेंगे अपना मॉबाइल नबर डालेंगे तो डीक कर देंगे तो आपके पास करने के बाद आपको लोगिन विए ओटीपी लित इस तरक अब अब तो इसामें यह को यह दिखा रहाए यह बद्धा लॉन अपको का लूं ले सकते हैं दोस्तों यहां पर आपको apply पर क्लिक करना है जैसे ही आप apply पर क्लिक करेंगे आपसे कुछ basic information लेगा next step में आपको eligibility दिखाएगा फिर आप यह पूछता है आपको gender क्या है आपका first name last name आपको pen card वाला डालना है फिर दोस्ता आपको last name डालना है date of birth डालनी है email id डालनी है check eligibility आप तभी आगे बढ़एगे तब आप इसे पुरा complete fulfill कर देंगे दोस्तों मैं अभी आपको इसे फिल कर नहीं कर रहा हूं मैं आपको फिल करके पुरा आगे next step दिखाऊंगा मैं अभी इसे वीडियो से skip करके तब फिल कर रहा हूं ठीक है दोस्तों वह सब details फिल करने के बाद आपको से हमने कुछ ऐसा interface आएगा यह interface आने के बाद देखे दोस्ता आपको congratulations you are eligible to get loan up to 10,000 and based on your risk profile you can get a duration up to 61 days यानि के आप 61 days के लिए यह loan ले सकते हैं और दोस्ते मैं दीखा रहा है आपको यह आपको चार प्रोसेज हैं यहावे करने है loan eligibility आपको दीख गई है loan application फिल करने है आपको loan agreement लेना है loan displacement आपके सीधा account में आ जाएगा फिर continue to apply पर हम क्लिक करेंगे जब हम continue to apply पर क्लिक कर देंगे तो दोस्तों में यहाँ पर fancard आपको फोड़ों डाल लिए पी your selfie डाल लिए address proof डालना है address proof में आप क्या डालना चाते ह आधार का डालना चाते है passport वो ट्राइडे दोस्ता आप यहाँ आपको यहाँ से आगे कैसे बढ़ना है यह देगी दोस्तों जब आप अपने पूरी complete detail फिल कर देंगे यानि कि आप दोस्तों अपने पूरी application को complete कर देंगे अपने document upload कर देंगे उसके बाद आपके सामनी है जो dispensal amount है आपके सामने show कर देगा यह देखे दोस्ता आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे 1500 रुपया के लिए अभी मैं eligible हूँ यहाँ पर मैं 1500 तक का amount ले सकता हूँ और दोस्तों यह देखे साथ जो टेनर टाइम है वो 12 दिन हो गया है दो installment में यानि कि दो installment में मुझे pay कर सकते हैं दोस्तों 1500 रुपय का मुझे disverse amount मिलेगा और 1787 रुपय मुझे repayment करने है यानि के 287 रुपय का यहाँ पर चार्ज लग रहा है इंट्रेस्ट चार्ज दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ पूरी डिटेल repayment amount है जो 1787 loan amount है 1500 total interest है 26% यानि के 76 रुपय processing fees 170 GST 32 दो पर जो repayment का amount है वो दो installment में जाएगा आप यहाँ पर देख सकते हैं एक जो मेरा है 30 तारिक यानि के छटे महिने को तीन शे को दिखा रहा है जो पहली payment है वो 894 रुपय जाएगी फिर जो दूसरी payment है वो 893 रुपय जाएगी देखे दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं दो आप सब्सक्राइब सब्सक्राइब आपकर अपयाए जाए तो आपके सामने इंट्रफेस आएगा यह बोलेगा कि इस अपर पत्र देख विडियों और यहां बिखा देख सहूं यह सेल्फी अप्लोड करने के बाद दोस्तों अभी अप्लोड हो रही है अप्लोड करने वाला आपको सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा यूर अप्लिकेशन हैस बीन सक्सेस्पुली सब्मिटीड दा रिजल्ट बिल भी सेंड बाइ समस या निकि जो रिजल्ट है अगली वीडियो में अची कुछ अच्छी जनकारे के साथ धन्यवाद दोस्तों